चैनल DHEERAJ VERMA ACC में आपका स्वागत है। देखते हैं आज प्रश्नावली वनी manoharray की। तो देखते हैं पहले पूर्ण शुद्ध करड़ी के रूप में लिखना है, यानी शुद्ध करड़ी के रूप में। अब यहाँ पर करड़ी देखिए इसको कहते हैं, कोई निशान लगा हो, ठीक, तीन पाँच तीन, यानी यहाँ पर कुछ भी लिखा हो वो होता है करड़ी। जैसे इस ये निशान अगर लगा हो, यहाँ पर तीन लिखा हो, दो लिखा हो, चार लिखा हो, यानी कुछ भी अगर इस प्रकार से निशान लगा है तो इसे कहते हैं करड़ी। तो लेकिन जबकि यहाँ पर क्या है, करड़ी के बाहर शुद्ध मान लिखा है तो हमको करड़ी के रूप में लिखना है। अब देखिए ये किसका निशान होता है, अच्छे से समझिए, ये निशान है वर्गमूल का। और अगर ये देखते हैं, अगर ऐसे लिखा है, यहाँ पर तीन लिखा है, तो ये निशान होता है घनमूल का। इसका मतलब होता है इसमें दो दो संख्याओं के जोड़े बनते हैं, जैसे पाँच गुणे पाँच, तो ये, ये जोड़ा बन गया। और इसमें क्या होता है, तीन तीन संख्याओं के जोड़े बनते हैं, जैसे लिखा है छः गुणे छः गुणे छः, यानी तीन संख्याओं के जब जोड़ा बनता है वो संख्या बाहर आ जाती है। जैसे मान लो इसके साथ लिखा है तो जिसका जोड़ा बन गया वो आ गया बाहर, ठीक, और जो बच गया वो रह गया अंदर। लेकिन ये कैसे निशान लगाया गया भाई, यानी तीन, यानी ये जो छः गुणे छः गुणे छः ये तो घनमूल में आ गया हमारा, ये सात रह गया। अगर इस प्रकार से लिखा हो और हमको करड़ी के रूप में लिखना हो तो देखिए अब यहाँ पर समझ गए, ये निशान लगा है, यानी तीन तीन संख्याओं के जोड़े बने होंगे, तो इसका मतलब ये हो जाएगा सात, और ये जो छः जब अंदर जाएगा तो तीन बार जाएगा। कितनी बार जाएगा, तीन बार। अगर ये इस प्रकार से सिर्फ निशान लगा होता, इसका मतलब ये दो बार जाएगा, ठीक। अगर यहाँ पर चार लिखा होता है यानी वो चार बार जाएगा करड़ी के रूप में। छः छः छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, दो सौ सोलह के साथ से गुणा कर दो जितना आ जाए। इसी प्रकार से आप देखते हैं यहाँ पर समझिए, यहाँ पर देखिए निशान किसका लगा है, ये दो बटे तीन जो है वो है बाहर, यहाँ पर निशान लगा वर्गमूल का। वर्गमूल मतलब ये होता है दो दो संख्याओं के जोड़े। इसको मतलब हम लिख सकते हैं इसे चालीस गुणे, ये जो दो बटे तीन है, दो बटे तीन गुणे दो बटे तीन। अब देखिए ऊपर जब गुणा करेंगे दो दुना चार और फिर चार चक्कू सोलह, यानी एक सौ साठ बटे नौ, ये हो गया हमारा शुद्ध करड़ी के रूप में, यानी पूरा जो करड़ी के रूप में है। अब बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर भी उसी प्रकार से जैसे हमने लिखा छियानवे, अब ये वर्गमूल का निशान लगा, वर्गमूल समझ गए, दो दो संख्याओं के जोड़े बनते हैं। तो ये जो तीन बटे चार है, इसका मतलब ये जो अंदर था ये कितनी बार था, दो बार था। कितनी बार था, दो बार। अब देखिए ऊपर हो गया, देखिए चार चक्कू सोलह, सोलह से जब छियानवे को भाग देंगे तो सोलह छंग छियानवे, तीन गुणे तीन, अच्छे से समझिए, देखिए चार चक्कू सोलह, सोलह से जब भाग देंगे सोलह छंग छियानवे। अब देखिए तीन तिया नौ, और नौ की जब छः से गुणा करेंगे नौ छाक चौवन, यानी हमारा आ गया करड़ी के रूप में चौवन। अब बात करते हैं यहाँ पर थर्ड देखते हैं, ठीक, तीन। अब देखिए यहाँ पर समझ गए ये किसका निशान लगा है, घनमूल का, यानी तीन तीन संख्याओं के जोड़ा बनकर बाहर निकला है। तो अब देखिए सबसे पहले तो हम घनमूल का निशान लगा देंगे, ठीक, घनमूल का निशान लगा दिया। अब ये दो तो लिखा है ऑलरेडी, ये जो तीन है बाहर गया था, इसका मतलब ये कितनी बार था अंदर हमारा, तीन बार। तीन तिया नौ, नौ त्रुक सत्ताईस और सत्ताईस दुना चौवन, ठीक, यानी चौवन का अगर घनमूल निकाला जाए तो लिखेंगे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन, और ये जो तीन है ये हमारा बाहर आ जाएगा, जो बचा वो लिख गया तीन घनमूल का निशान दो, यानी ये है, ये जो है सरलतम रूप है, ये करड़ी रूप है। अब देखिए इसी प्रकार से पाँच रूट दो को भी समझिए, तो यहाँ वर्गमूल का निशान लगा तो वर्गमूल का निशान लगा दिया, दो तो ऑलरेडी लिखा है, ये समझिए पाँच कितनी बार है अंदर, दो बार, क्योंकि वर्गमूल का निशान इसका मतलब अंदर दो बार था, तो पाँच चम पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, यानी रूट पचास, ये हमारा आंसर हो जाएगा। दूसरा का पहला दो बटे तीन रूट कितना है बत्तीस, तो अब देखिए इसको कैसे लगाएंगे, ये जो रूट का लगा है यानी वर्गमूल का निशान लगा है, यानी दो दो के जोड़े बने, अच्छे से समझिए। तो ये जो बत्तीस लिखा है इसको हमने लिख दिया बत्तीस गुड़े, ये जो दो बटे तीन है अंदर जाएगा तो दो बार जाएगा, दो बटे तीन गुड़े दो बटे तीन। अब देखिए अच्छे से दो दूना चार, चार की जब इसमें गुणा करेंगे चार दूनी आठ, चार तिया बारह, एक सौ अट्ठाईस हो गया, नीचे आ गया तीन तिया नौ, यानी एक सौ अट्ठाईस बटे नौ। अब देखते हैं सेकेंड पार्ट, यहाँ पर समझिए यहाँ पर निशान लगा है चार, यानी यहाँ पर चार चार संख्याओं के जोड़े बनकर बाहर निकाला गया है। तो अच्छे से समझिए, तो ये हो जाएगा हमारा पाँच लिख देंगे, फिर गुणे, अब ये जो बाहर संख्या लिखी तीन, यानी अंदर कितनी बार था, चार बार था, अच्छे से समझिए तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन। अब इसकी जब हम गुणा करेंगे तो देखिए तीन तिया नौ, नौ त्रुक सत्ताईस, ठीक, और इधर देखिए सत्ताईस तिया इक्यासी, सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी की जब हम पाँच से गुणा करेंगे पाँच इक्कम पाँच पचवट चालीस, यानी कितना आ गया चार सौ पाँच। और यहाँ ये वर्गमूल का निशान लगा है और यहाँ पर क्या लिख देंगे अच्छे से समझिए। अब ये समझ गए कि यानी यहाँ पर चार लिखा है, यानी अगर इस सवाल को हल किया जाए तो जब चार संख्याएं जो होंगी उसको जोड़ा बनाकर हम निकालेंगे। यहाँ पर देखिए तीन बाहर निकल जाएगा और जो बच गया वो लिख देंगे। यहाँ पर समझिए, यहाँ पर निशान लगाना है ये, ठीक। अब देखते हैं यहाँ पर तीन बटे चार वर्गमूल का निशान लगा है आठ, तो वर्गमूल का निशान हम लगा देंगे, ठीक, जो निशान लगा वही लगाएंगे, वर्गमूल का निशान लगा देंगे। फिर जो चीज़ संख्या है तीन बटे चार, कितनी बार लिखेंगे, दो बार, तीन बटे चार और तीन बटे चार। अब देखिए चार से जब काटेंगे चार दूनी आठ, फिर दो से अगर इसको काट दें दो, तो ऊपर आ गया तीन तिया नौ और नीचे है दो, वर्गमूल का निशान, जो निशान लगा है। अब बात करते हैं चौथे पॉइंट में। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर घात कितनी है, छः, ठीक, यानी एक बटे छः घात है। तो यहाँ पर समझिए तो हम निशान जो लगा है वही लगाएंगे, ठीक। अब देखिए एन क्यूब लिखा हमने, गुणे, अब ये जो यम क्यूब है वो कितनी बार था अंदर, छः बार था, यानी यम क्यूब गुणे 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 यम क्यूब, ठीक। अब देखिए अब इसको लिख देंगे जिस प्रकार से छः, अब ये हो गया एन क्यूब और यम की घात कितना हो गया, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अट्ठारह, यम की घात अट्ठारह, ये हमारे आंसर हो जाएंगे। नंबर तीसरा का पहला, यक्स और यक्स माइनस वाई, वर्गमूल का निशान लगा है तो जो निशान लगा होगा वही निशान लगा देंगे, वर्गमूल का लगाया, जो लिखा है उसको लिख दिया एक्स माइनस वाई। और ये जो बाहर यक्स गया है, वर्गमूल का निशान लगा, इसका मतलब अंदर कितनी बार था वो, दो बार था, यक्स गुणे यक्स, तो ये हो गया हमारा यक्स स्क्वायर दो बार है और यक्स माइनस वाई, और जो निशान लगा है वो लगा देंगे। अब देखते हैं यहाँ पर समझिए, तो इसको जो हम लिखेंगे एक पॉइंट बासठ, देखो पहले जो निशान लगा वो निशान लगा दिया, अभी जो पाँच है वो अंदर जाएगा कितनी बार हो जाएगा, दो बार, यानी पाँच गुणे पाँच, ठीक। अब इसकी जब गुणा करेंगे पचम पच्चीस, पच्चीस की जब गुणा करेंगे तो देखिए पच्चीस दूना पचास, हासिल आया पाँच, पच्चीस छक्का पच्चीस छक्कू सौ, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, और हासिल पाँच आया था तो डेढ़ सौ पाँच एक सौ पचपन हो गया, हासिल आया पंद्रह और पच्चीस एक कम पच्चीस और पंद्रह होता है चालीस, ठीक। तो चालीस पॉइंट पचास कह सकते हैं या फिर सिर्फ इतना कह सकते हैं चालीस पॉइंट पाँच, ये पाँच नहीं मान लो पचास ही है, ठीक, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि सेम, जैसे चालीस पॉइंट पाँच और चालीस पॉइंट पचास, चालीस पॉइंट पाँच सौ, इसमें कोई फ़र्क नहीं। देखिए फ़र्क मतलब अगर इस किसी को किसी में से घटाएं तो आंसर जीरो ही आएगा क्योंकि समान संख्या है। जैसे तीन में से तीन घटाते हैं तो जीरो आता है, इसका मतलब ये दोनों संख्या क्या है, समान। उसी प्रकार से किसी को भी किसी में से अगर घटाएंगे मोबाइल में, कैलकुलेटर में, तो जीरो ही आएगा। इसका मतलब ये जो संख्याएं हैं समान हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर समझिए, जो निशान लगा है वो लगा देंगे यक्स माइनस वाई, और फिर इसका मतलब एक्स प्लस वाई लिखा है और वर्गमूल का निशान लगा है, इसका मतलब दो बार होगा बाहर, यानी एक्स प्लस वाई अंदर दो बार आ गया, एक्स प्लस वाई, क्योंकि जब जोड़ा बना होगा तभी बाहर गया होगा, तो यह आ जाएगा वर्गमूल का निशान, x plus y, x plus y दो बार है तो एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर और एक्स माइनस वाई। अब बात करते हैं चौथे पॉइंट की। अब देखिए यहाँ पर जो निशान लगा है उसको लगा देंगे सबसे पहले चार, ठीक, क्यूब नहीं है पर चार लिखा है, और जो संख्या लिखी उसको लिख देंगे। और ये जो पी है, ये जो बाहर लिखा है, ये अंदर कितनी बार होगा, चार बार होगा, पी गुड़े पी गुड़े पी, ठीक। तो ये हो गया हमारा, जो निशान लगा है लगा देंगे तो ये हो गया पी की घात चार क्यू, ये हमारा आंसर हो जाएगा। चार कह रहा है मिश्र करड़ी को सरलतम रूप में लिखिए, तो ये मिश्र करड़ी है तो लिखा घनमूल का निशान और फिर सात सौ अड़सठ। इसको जब हल करेंगे तो देखिए कि सात सौ अड़सठ बड़ी संख्या है तो डायरेक्ट नहीं पता कर पाते हैं, तो इस प्रकार से लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर घनमूल का निशान लगा, इसका मतलब कितनी संख्याओं के जोड़े बनने हैं, तीन तीन संख्याओं के जोड़े बनने हैं। तो देखिए जब हम लिखेंगे घनमूल का निशान लगाएंगे तो ये जो लिखा है सात सौ सड़सठ, कितना सात सौ अड़सठ, ठीक, तो इसको लिखेंगे दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह दूना बत्तीस दूना चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस दूना दो सौ छप्पन और दो सौ छप्पन तिया सात सौ अड़सठ। अब देखिए किसका निशान लगा, घनमूल का। तो कितनी संख्याओं के जोड़े बनते हैं, तीन तीन संख्याओं के। तो जिसका जोड़ा बन गया यानी इसमें से दो निकला और इसमें से दो निकला और बाकी जो बचा, ठीक, घनमूल का निशान लगा दिया और दो दूना चार तिया बारह, तो ये आ गया दो दूना चार, फिर घनमूल का निशान, फिर बारह, यानी चार घनमूल बारह। अब देखते हैं यहाँ पर समझिए, यहाँ पर किसका निशान लगा है, वर्गमूल का। तो अब यहाँ पर समझिए, अगर डायरेक्ट कर सकते हो तो कर लेना, या इस प्रकार से भी निकाल सकते हैं। अब ये देखिए होता है तीन तिया नौ त्रिक सत्ताईस पंचे होता है एक सौ पचहत्तर, एक सौ, ये गलत हो जाएगा। अब देखिए इसको अगर ना पता हो डायरेक्ट तो इसको क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। देखिए एक सौ पचहत्तर, तो इसको जब पाँच से काटेंगे तो पाँच पाँच तिया पंद्रह, कितना बचा दो पचम पच्चीस, फिर पाँच से काटा सात, यानी बच गया हमारा सात, ठीक। अब यहाँ पर समझिए इसको लिख सकते हैं पाँच गुड़े पाँच गुड़े सात। अब यहाँ पर समझिए तिरसठ को तीन तिया नौ सती तिरसठ, ठीक। अब देखिए ये सात से सात हमारा गया कट। अब ये निशान किसका लगा है, वर्गमूल का, यानी दो दो संख्याओं के जोड़ा, यानी पाँच का जोड़ा कंप्लीट है हमारा, पाँच आ गया, और ये तीन का जोड़ा कंप्लीट है, तीन आ गया, यानी पाँच बटे तीन हमारा आंसर हो गया। अब यहाँ पर समझते हैं दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन को अगर चाहें तो देखिए सबसे पहले तो जिसका निशान लगा है घनमूल का, इसको लिख सकते हैं चार चक्कू सोलह चक्कू चौंसठ चक्कू दो सौ छप्पन होता है, क्योंकि चार चक्कू सोलह और चार चक्कू सोलह, सोलह का वर्ग होता है दो सौ छप्पन, ठीक, हमको पता है, या फिर चाहते तो दो दो भी लिख सकते थे। तो अब देखिए इसमें क्या है, किसका जोड़ा कंप्लीट हो गया, तीन तीन के जोड़े बनने हैं, तो जो जोड़ा कंप्लीट हो गया उसको बाहर निकाल देंगे, फिर जो निशान लगा है घनमूल का, घनमूल का निशान लगा देंगे, और जो बच गया वो लिख देंगे। ये हमारा आ गया चार घनमूल चार, ये हमारा आंसर हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर भी घनमूल का निशान लगा है, तो देखिए हमने इसको इस, इस प्रकार से लिखा, यह देखिए अच्छे से समझिए, किसका निशान लगा है? घनमूल का। किसका निशान लगा है? घनमूल का। और इधर बाहर लिखा है पाँच। अब 135 को समझिए, 135 होता है तीन तिया नौ त्रुक सत्ताईस पंचे होता है 135। अब देखिए यहाँ घनमूल का निशान लगा है, इसका मतलब जिसका जोड़ा कंप्लीट हो जाएगा, यानी ये वाला तीन संख्याओं का जोड़ा कंप्लीट हो गया, इसको निकाल देंगे बाहर, यानी पाँच तो ऑलरेडी लिखा है और ये एक हमारा तीन और आ गया। फिर जो निशान लगा है उसको निशान लगा देंगे और जो बचा उसको लिख देंगे। तो पाँच तिया पंद्रह घनमूल का निशान और पाँच, ये हमारा आंसर हो जाएगा। रूट एक सौ अस्सी यानी वर्गमूल का निशान लगा है, तो देखिए अगर डायरेक्ट कर सकते हो तो करना, या इस प्रकार से पहले गुणनखंड कर लेना। तो देखिए इसको हम लिखेंगे दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह। अब सोलह पंचे एक सौ अस्सी होता है, ठीक। सोलह के पहाड़े में अगर पाँच बार पढ़ें। अब देखिए वर्गमूल का निशान लगा है, यानी जोड़ा कितने का बनाना है, दो दो संख्याओं का। ये जोड़ा बन गया, एक ये बन गया, तो वर्गमूल का निशान लगा देंगे। जो जोड़ा बन गया, एक दो ये निकला, एक दो ये निकला, अब बचा कितना, पाँच, यानी आंसर आ गया दो दूना चार रूट पाँच, चार वर्गमूल पाँच। अब देखिए इसको समझिए, यहाँ पर हमको घनमूल निकालना है, तो बहत्तर का समझिए अच्छे से कितना होता है, दो दूना चार दूनी आठ, आठ त्रुक चौबीस ते बहत्तर, दो दूना चार दूनी आठ त्रुक चौबीस तिया बहत्तर। अब देखिए यहाँ पर निशान किसका लगा, घनमूल का, यानी तीन संख्याओं के जो जोड़े बनेंगे वही निकलेगा, यानी ये जोड़ा कंप्लीट हुआ तो ये जोड़ा निकल गया, और जो निशान लगा है घनमूल का, घनमूल का निशान लगा दिया, और तीन तिया नौ, यानी दो घनमूल नौ, ये हमारा आंसर हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर अच्छे से समझिए आठ। अब देखिए इसको हम लिख सकते हैं, यक्स को कितनी बार लिखना, तेरह बार, ठीक, तो तेरह बार लिखना है तो इसको हम लिख सकते हैं, ठीक, यक्स की घात आठ गुणे यक्स की घात पाँच, और नीचे लिख सकते हैं वाई की घात आठ गुणे वाई की घात आठ, आठ आठ कितना हो गया सोलह, और वाई की घात पाँच। अच्छे से समझना, ठीक। अब देखिए इसमें क्या होगा, ये जो यक्स की घात आठ लिखा है, और यहाँ पर देखिए जो लिखा है लिख देंगे, यक्स की घात आठ लिखा है, यानी यक्स कितनी बार लिखा है, आठ बार, तो आठ बार यानी आठ संख्याओं का एक जोड़ा बन जाएगा, और वो निकल आया बाहर, यानी निकला यक्स। और इसमें से कितना निकला, देखिए वाई आठ यहाँ पर है, वाई आठ यहाँ पर है, यानी आठ यहाँ पर है और आठ यहाँ पर है, यानी इसमें से वाई निकलेगा और इसमें से वाई निकलेगा, यानी कितना निकल आया, वाई गुणे वाई, यहाँ से निकले दो। अब यहाँ पर समझिए जो निशान लगा है निशान लगा देंगे, ठीक। अब देखिए यहाँ पर कितना बचा, यक्स की घात पाँच और इसमें बचा वाई की घात पाँच, तो आंसर आ गया यक्स बटे वाई स्क्वायर, और जो निशान लगा है आठ वाला, यक्स की घात पाँच वाई की घात पाँच, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर, देखिए सात सौ छप्पन का हमने लिख लिया, डायरेक्ट नहीं पता है हमको। अब देखिए इसको लिखेंगे, घनमूल का निशान लगाएंगे, सात सौ छप्पन के गुणनखंड है, दो दूना चार तीन बारह, इस प्रकार से, दो दूना चार तीन बारह तिया छत्तीस तिया एक सौ आठ, एक सौ आठ सत्ते सात सौ छप्पन। अब देखिए इसमें क्या घनमूल का निशान लगा है, तो तीन तीन संख्याओं के जोड़े बनते हैं। देखिए तीन संख्याओं हैं, एक दो तीन, जिसका जोड़ा कंप्लीट हो गया वो बाहर आ गया तीन, फिर जो निशान लगा है घनमूल का, घनमूल का निशान लगा दिया। अब देखिए दो दूना चार, चार सत्ते अट्ठाईस, यानी तीन घनमूल अट्ठाईस, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अंडर रूट लिखा है x plus y x minus y. अब देखिए यहाँ पर क्या करते हैं, अगर हम बट्टे वाली संख्या को गायब करें तो इसमें क्या कर सकते हैं, किसी भी संख्या में हम सेम संख्या से गुणा कर सकते हैं, चाहे जिसी संख्या से, चाहे एक्स माइनस वाई से एक्स माइनस वाई से ऊपर नीचे गुणा कर दिया, किसी भी संख्या में गुणा कर सकते हैं। अब यहाँ पर अच्छे से समझिए, वर्गमूल का जो निशान लगा है लगा दिया। अब यहाँ पर समझिए x plus y x minus y, यानी a plus b a minus b, तो ये सूत्र हमारा बन गया, यानी a square minus b square. बटे में समझिए, ये देखिए x minus y x minus y यानी दो बार लिखा है, यक्स माइनस वाई गुणे यक्स माइनस वाई, ठीक। अब क्या करेंगे, देखिए अच्छे से समझिए, वर्गमूल का निशान हमने लगाया, ठीक। अब समझिए यहाँ पर हमने लिखा, देखिए इसमें x minus y x minus y दो बार है, यानी जोड़ा बन गया, यानी ये हमारा बाहर निकल आया वन बटे यक्स माइनस वाई, और अंदर कितना बच गया x square minus y square, ये हमारा आंसर हो गया। अब देखिए यहाँ पर अच्छे से समझिए, ये x cube plus y cube यानी एक क्यूब प्लस बी क्यूब का सूत्र होता है, अच्छे से समझना, ये होता है एक ब्रैकेट में होता है ए प्लस बी, अगले ब्रैकेट में होता है a square minus a b और फिर बी स्क्वायर, ये होता है। ये किसका सूत्र होता है, a cube plus b cube का। फिर बट्टे गुणे में समझिए x square minus y square यानी a square minus b square, तो एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में ए माइनस बी। अब देखिए ये निशान किसका लगा है, वर्गमूल का। अब जोड़ा देखिए कंप्लीट हो गया, कौन सा, ये वाला x plus y x plus y यहाँ पर है, तो जो जोड़ा कंप्लीट हो गया वो निकल गया बाहर। अब बचा जो उसको लिख दे, तो देखिए इसमें क्या बचा, एक्स माइनस वाई बचा और बचा यक्स स्क्वायर माइनस का यक्स वाई प्लस का वाई स्क्वायर, ये हमारा बचा, ठीक। यानी यक्स प्लस वाई वर्गमूल का निशान x minus y x square minus x y plus y square. अब यहाँ पर समझिए, इसको चाहे तो अगर अंदर ले जाएं, ठीक, या चाहे तो यहाँ पर इस प्रकार से देखें, x plus y x minus y same to लिखा है, तो इसका कितना निकल कर आया था, वन बटे वन माइनस यक्स, ठीक। देखिए यक्स माइनस वाई ये तो लिखा है और इसका कितना आएगा, वन यक्स माइनस वाई वर्गमूल का निशान x minus square minus y square. समझ गए अच्छे से।
देखिए x plus y x minus y का ऑलरेडी हल हमने किया था, आया था वन बटे x minus y x square minus y square. तो यहाँ पर सिर्फ ये एक्स्ट्रा है तो एक्स्ट्रा वाला लिख दिया, फिर गुणे इतने का आंसर ये वाला। अब देखिए ये से ये गया कट, तो सिर्फ आ गया हमारा x square minus y square. और दूसरा तरीका इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, देखिए कैसे, इसे हमने वर्गमूल का निशान लगाया, यक्स प्लस वाई और यक्स माइनस वाई लिखा है हमारा। और ये जो चीज़ बाहर है वर्गमूल का निशान लगाया, इसका मतलब दो दो संख्याओं के जोड़े बने होंगे, यानी लिखेंगे यक्स माइनस वाई गुणे यक्स माइनस वाई, दो बार होगा, यक्स माइनस वाई से यक्स माइनस वाई एक बार कट गया। अब देखिए a plus b a minus b यानी कितना आ गया x square minus y square. आप जो तरीका समझ में आए लगा लेना। अब यहाँ पर भी समझिए, चाहे तो इसको हम बाहर लाएं या चाहे तो इसको हम अंदर ले जाएं। तो अंदर अगर ले जाएं तो देखिए घनमूल का जो निशान लगा है उसको लिख देंगे। अब देखिए y की घात सात जो लिखा है उसको लिख देंगे। अब देखिए ये जो बाहर संख्या लिखी है, जो घनमूल का निशान लगा इसका मतलब ये तीन बार अंदर होगी, अगर वर्गमूल का निशान लगा होता इसका मतलब दो बार होती, तो यहाँ कितनी बार है तीन बार। यक्स बटे वाई स्क्वायर, यक्स बटे वाई स्क्वायर, यक्स बटे वाई स्क्वायर। अब देखिए हमने घनमूल का निशान लगा देंगे, वाई की घात सात गुणे यक्स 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 कितना हो गया, यक्स की घात तीन और नीचे x square y y y square y square y square कितना हो गया, वाई की घात छः। अब देखिए घनमूल का निशान लगा दिया हमने, अब तो ये काट देंगे, वाई की घात छः है, यहाँ पर सात है तो कितना बचा, वाई बच गया एक, और एक्स स्क्वायर है एक्स क्यूब है तो एक यक्स बच गया, यानी घनमूल का निशान यक्स वाई हमारा आंसर हो गया। नौ की घात तीन बटे दो, तो अच्छे से समझिए, नौ की घात जो तीन बटे दो लिखा है तो देखिए जब हमारा बटे में दो लिखा है तो इस संख्या को भी घात दो के ही रूप में व्यक्त करना होता है। देखिए तीन को नौ को लिख सकते हैं तीन की घात दो, ये हमारा कितना हो गया नौ, इसको ब्रैकेट में ले लेंगे तीन की घात दो। तो अब गुणा में क्या होती है, घातों की गुणा हो जाती है, ठीक, <clears throat> घातों की गुणा हो जाएगी यानी दो गुणे तीन बटे दो, ये दो से दो घट गया यानी तीन की घात तीन आ गया। तो इसको लिखेंगे तीन गुणे तीन गुणे तीन, यानी कितना हो गया हमारा तीन तीन नौ त्रुक सत्ताईस हमारा आंसर हो गया। अब देखिए बत्तीस को दो बटे पाँच लिखा है, यानी घात बटे में पाँच लिखा है, यानी ये जो बत्तीस है इसको पाँच के रूप में बदला जाएगा, तो दो की घात पाँच, दो की घात पाँच को कहते हैं बत्तीस, दो दुना चार दुना आठ दुना सोलह दुना बत्तीस, और फिर लिखेंगे दो की घात <clears throat> दो बटे पाँच। अब देखिए दो की घात कितना हो जाएगा, इन घातों की हो जाएगी गुणा, तो यानी पाँच की दो बटे पाँच से गुणा होगी, ये गया कट, यानी कितना आ गया दो, दो की घात दो यानी कितना आ गया चार, ये हमारा आंसर आ गया। अब देखते हैं आठ रूट पंद्रह को दो रूट तीन से भाग दीजिए। <clears throat> तो देखिए आठ रूट पंद्रह को भाग करना है दो रूट तीन से, तो आठ को लिख सकते हैं दो दूना चार दूनी आठ, और रूट पंद्रह को अलग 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 लिखेंगे तो रूट तीन गुणे रूट पाँच बटे में इसको लिख सकते हैं दो गुणे रूट तीन। तो देखिए दो से एक दो कट गया, रूट तीन से रूट तीन कट गया, बचा कितना दो दूना चार रूट पाँच, नीचे तो कुछ बचा नहीं, यानी आंसर आ गया हमारा चार रूट पाँच। प्रश्नावली बनी दाइन। अगर वीडियो कहीं पर भी अच्छा लग जाए तो लाइक करें, चैनल पर नए तो हो सके तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में।